नमस्कार, आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। तो जैसा कि हम सभी लोग जानते हैं कि जो आंगनबाड़ी सेविका होती है या फिर जो आंगनबाड़ी केंद्र होता है, उस आंगनबाड़ी केंद्र में जो छोटे-छोटे बच्चे आते हैं पढ़ने के लिए, उन्हें पढ़ने से संबंधित और स्वास्थ्य से संबंधित जो आवश्यकताएं होती है वो आंगनबाड़ी सेविकाएं बखूबी निभाती हैं। और उसके बाद जो गर्भवती महिला, धात्री महिला या फिर जो लाभार्थी हैं, उनको ये लोग समय समय पर जो उनको आवश्यकता होती है वो उन आवश्यकताओं को पूर्ति करने में अपना अहम रोल निभाती हैं। तो आज के इस वीडियो में आपको एक ऐसी घटना दिखाने वाला हूं जिसमें कि एक आंगनबाड़ी सेविका द्वारा जो छोटे-छोटे बच्चे हैं उनको सिगरेट पीने की ट्रेनिंग दी जा रही है। और इसमें जो ग्रामीण है वो सेविकाओं पे ये आरोप लगा रहे हैं कि हमारे बच्चे आंगनबाड़ी केंद्र में जाते हैं पढ़ने और आंगनबाड़ी सेविका ऐसी है कि वो सिगरेट पीने की वहाँ पे ट्रेनिंग देती है। तो ये काफ़ी गंभीर मामला है। इस मामले को लेकर डीपीओ ने सीडीपीओ मैम को जांच के आदेश भी दे दिए हैं और इसका जो है कि वीडियो भी वायरल हो चुका है। तो पूरी खबर जानेंगे इस वीडियो में। तो उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप सभी को वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और जो भी लोग इस चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं वो हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आंगनबाड़ी से जुड़ी आपको समय समय पर जानकारियाँ मिलती रहें। तो जानेंगे आज के इस वीडियो में कि ये सेविका कहाँ की है और ये जो घटना है वो कहाँ की है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो जैसा कि आप हमारे स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे एक बड़ा सा शीर्षक दिया गया है कि आंगनबाड़ी सेविका छोटे-छोटे बच्चे को दे रही है सिगरेट पीने की ट्रेनिंग। देख सकते हैं ये खबर बिहार के बक्सर जिले से आ रही है, 26/12/2021, यानी आज की ही ये लेटेस्ट खबर है जिसको दैनिक भास्कर में छापा गया है। नीचे यहाँ पे देख, देखेंगे कि एक छोटा सा शीर्षक दिया गया है कि इसका जो वीडियो है वायरल होने के बाद icds की जो डीपीओ मैम है उन्होंने जांच के लिए आदेश भी दे दिए हैं कि जांच करके इस पर जल्द से जल्द कार्रवाई की जा सके। चलिए खबर को पूरा विस्तार से जानते हैं। देखिए, बक्सर के दलसागर स्थित पटेलवा टोला के आंगनबाड़ी केंद्र पर छोटे-छोटे बच्चे सिगरेट पी रहे हैं, इसका वीडियो सामने आया है। इसे आंगनबाड़ी सेविका खुद बच्चों को सिगरेट पीने की ट्रेनिंग दे रही है, जिसमें भोजपुरी में कहा जा रहा है कि धारावसन, यानी कि जो ये भाषा है वो भोजपुरी भाषा है कि एक दूसरे को जो सिगरेट है वो दिया जा रहा है। वो यह भी कह रही है कि एक दूसरे को भी दो। सभी बच्चों की उम्र करीब पाँच से छः साल है। इधर वीडियो वायरल होने के बाद ग्रामीणों में आंगनबाड़ी के प्रति काफ़ी गुस्सा है। बच्चे सिगरेट का कस पर कस खींचते दिखे वीडियो में। तो इसकी जो वीडियो है वो वायरल हुई है। वायरल वीडियो होने के बाद जो ग्रामीण है उन्होंने शिकायत की है। सेविका बच्चों को बता रही है कि सिगरेट कैसे जलाना है, कैसे पीना है। इसके साथ ही पीने के समय जलती हुई सिगरेट को एक दूसरे बच्चों के साथ वह शेयर करने के लिए भी कह रही हैं। यहाँ पे आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि जहाँ पर एक महिला का हाथ दिखाई दे रहा है और कुछ बच्चे दिखाई दे रहे हैं जहाँ पे वो सिगरेट पीते हुए नजर आ रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं कि ये सेविका है या फिर कोई और अन्य लोग हैं, तो इसका जो जांच होगा उसके बाद ही पता चल सकेगा कि ये आंगनबाड़ी सेविका के द्वारा ही किया जा रहा है। बच्चे भी एक दूसरे से सिगरेट छीनकर कस पे कस खींचते दिखे। इस संबंध में स्थानीय ग्रामीण रविंद्र राम ने बताया कि सिगरेट फूकने वाले बच्चों में एक मेरा भतीजा भी है। उन्होंने बताया कि यह वीडियो पतेलवा निवासी सेविका ममता कुमारी ने अपने आंगनबाड़ी केंद्र पर बनाया है। ग्रामीणों का कहना है कि ये वीडियो सेविका के द्वारा ही बनाया गया है, जिनका नाम ममता कुमारी है। भतीजे का सिगरेट पीते वीडियो देख वो भी हैरान है। तो गांव वाले भी हैरान हैं कि ऐसा कैसे कर सकती है जो आंगनबाड़ी सेविका है कि बच्चों को सिगरेट पीने की ट्रेनिंग दे रही है। इधर सेविका का क्या कहना है, आइए जानते हैं। इधर आंगनबाड़ी सेविका ममता कुमारी ने पूरे मामले से पल्ला झाड़ते हुए बताया कि इस वीडियो से मेरा कोई भी लेना देना नहीं है, इस वीडियो में मेरी आवाज़ भी नहीं है, मुझे फंसाने के लिए ऐसी साजिश की जा रही है जो ठीक नहीं है, यह विरोधियों की चाल हो सकती है। तो जो ममता कुमारी है, जो आंगनबाड़ी सेविका, उन्होंने कहा कि इस वीडियो से मेरा कोई भी लेना देना नहीं है, इसमें मेरी आवाज़ भी नहीं है और यह मुझे फंसाने के लिए साजिश की जा रही है। देखिए, डीपीओ तारनी कुमारी ने बताया कि ऐसे वीडियो के बारे में कोई जानकारी नहीं मिली है, लेकिन यह गंभीर मामला है। हम हम अभी सीडीपीओ को आदेश देते हैं कि इस मामले की जांच कर तुरंत इस पर कार्रवाई करें। तो इसकी जो जांच है वो जांच होने के बाद ही पता चल सकेगी कि जो सेविका है वो खुद बच्चों को ऐसी ट्रेनिंग दे रही है या फिर सेविका को फंसाने के लिए ये आरोप लगाया जा रहा है। तो इस संबंध में आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का क्या राय है कि आखिर में ये सेविका ऐसे कैसे कर सकती है? आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो आज के इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।